राम राम, मैं pandit sk mishra. हमने विवाह रेखा पर विवाह के संबंध में बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं। आप सभी को हमारे सभी वीडियो को देखने का प्रयास करना चाहिए। आज हम एक ऐसे विषय के साथ उपस्थित हुए हैं आप लोग के सामने, जिस विषय की मैं चर्चा नहीं करना चाहता हूं, मगर कुछ ज्ञान है हमको शेयर करना चाहिए। और हाँ, अगर आपके हस्तरेखा में कोई दुर्योग बना हुआ है तो निराश होने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। समय से पहले उन योगों का, उन गलत तरह के योगों का उपाय करके, समाधान करके उनके प्रभाव में काफी हद तक कमी लाई जा सकती है या उनको पूरी तरह से खत्म भी किया जा सकता है। हमारा आज का विषय है कि ऐसे जातक या जातिका के बारे में जो बहुत ही उमंग के साथ अपने विवाहित जीवन में प्रवेश करते हैं, चाहे वह स्त्री हो चाहे पुरुष हो, बहुत खुशी के साथ, बहुत उमंग के साथ, बहुत ही भाव से विवाहित जीवन में प्रवेश करते हैं, मगर विवाह के पहले उनकी मृत्यु हो जाती है। ईश्वर न करे किसी के हस्तरेखा में इस तरह का कोई दुर्योग बना हुआ हो। अगर बना हुआ है तो भी निराश न हो। आपका भाई यहां बैठा हुआ है, आपके सभी दुर्योगों का समाधान अवश्य करेगा अपनी भारतीय विद्या, अपने भारतीय साधनाओं के माध्यम से। वीडियो को बिना स्किप किए हुए ध्यान से देखने का, सुनने का और समझने का प्रयास करें। मैं चित्रों के माध्यम से आप लोग को समझाने का प्रयास कर रहा हूं, उसके बाद से मैं ऐसे भी समझाऊंगा। यदि विवाह रेखा बुध क्षेत्र पर पहुंचकर खंडित हो गई हो अथवा टूट फूट गई हो, जरा चित्र को ध्यान से देखते रहें। चित्र में क्या है? विवाह रेखा बुध क्षेत्र पर पहुंचकर टूट गई है, खंडित हो गई है, तो ऐसे जातक बड़ी उमंगे लेकर विवाहित जीवन में प्रवेश करते हैं, परंतु समय से पहले ही उनकी मृत्यु हो जाती है, अतः उनकी आकांक्षाएं पूर्ण नहीं हो पाती। चित्रों के माध्यम से मैंने आप लोग को समझाने का प्रयास किया है, आप समझ गए होंगे।
मैं हस्तरेखा में दिखा रहा हूं, सबसे छोटी उंगली कनिष्का उंगली होती है, इसके नीचे जो होता है बुध क्षेत्र होता है। ये जो उठा हुआ भाग है वह बुध क्षेत्र होता है। और जो हथेली के बाहर से रेखा आती है बुध क्षेत्र पर, अर्थात कनिष्का उंगली के मूल के नीचे और हृदय रेखा से ऊपर, अगर वह रेखा बुध क्षेत्र पर आके खंडित हो गई हो, टूट गई हो, चाहे वह स्त्री हो चाहे पुरुष हो, तो वह अपने विवाहित जीवन में बहुत खुशियों के साथ, बहुत उमंग के साथ, बहुत जोश के साथ प्रवेश करते हैं, मगर समय से पहले उनकी मृत्यु हो जाती है। यह एक अशुभ योग है। आप बिल्कुल परेशान न हो अगर ऐसा योग किसी के हस्तरेखा में बना हुआ है। हमारी भारतीय विद्याओं में, भारतीय साधनाओं में इतनी क्षमता है, इतनी दिव्यता है, इतनी भव्यता है कि वह विश्व की समस्त समस्याओं का समाधान पल भर में, क्षण भर में कर सकती है। और हमारे माध्यम से आप सभी अपने घर बैठे अपने सभी प्रकार की आर्थिक समस्या, मानसिक समस्या, शारीरिक समस्या, वैवाहिक समस्या या दाम्पत्य जीवन में कोई समस्या आ रही हो तो उसका भी समाधान अपने घर बैठे बैठे करवा सकते हैं। धन्यवाद। राम राम।